Hello friends, welcome to my channel Shweta's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक तरीके से ये आटे का स्नैक्स। ये स्वीट होता है और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो please subscribe my channel and share ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम गेहूं का आटा ले लेंगे दो कप। कोई भी मेजरमेंट के लिए कप या बाउल कुछ भी ले सकते हैं। फिर आधा कप लेंगे रवा, सूजी आप कोई भी मोटा वाला या फिर महीन वाला कुछ भी ले सकते हैं। फिर इलायची पाउडर वन टीस्पून और दो कप आटा के लिए एक कप चीनी चाहिए। इसे आप बनाकर एक महीने तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। बच्चों को स्नैक्स के लिए दे सकते हैं या फिर टिफ़िन में भी दे सकते हैं कभी-कभी चेंज करके। अब इसमें घी डालेंगे मोयन के लिए। घी मैंने टू टेबल स्पून डाला है। आप घी थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, उसको मिक्स करके देख लीजिए, क्योंकि घी अच्छे से डालेंगे तो ये खस्ता बनेगा, खाने में टेस्टी लगेगा। हाथों से अच्छी तरह से घी को मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसमें जो भी हमने इंग्रेडिएंट डाला है उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके ऐसे दबा के आप देख लीजिए, अगर ये बंध रहा है तो मोयन सही है, नहीं तो थोड़ा सा आप और मिक्स कर सकते हैं। अब जो हमने शुगर लिया था चीनी, उसमें आधा कप दूध डालेंगे। ये दूध उबला हुआ है बट ठंडा है, गर्म नहीं है। गर्म बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि चीनी को इसमें मेल्ट नहीं करना है, बस इसमें डालना है ताकि इससे हम जो हमने आटा लिया है उसको बाइंड कर सकें। तो आप चाहें तो पानी से भी इसको बाइंड कर सकते हैं, बट दूध डालने पे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप इस तरह से एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। अब इसको हाथों से ऐसे मिक्स करते हुए एक जगह करेंगे। इसको बिल्कुल रोटी के आटा के तरह या फिर पराठा का आटा जैसे लगाते हैं उस तरह नहीं करना है। गीला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और फिर इसको मिक्स करेंगे। चीनी जब ऐसे रहेगा ना तो जब हम इसको बनाएंगे तो जैसे biscuit के ऊपर किसी किसी के ऊपर चीनी का दाना ऐसे दिखता है ना, तो खाने में भी अच्छा लगता है और देखने में भी, तो बिल्कुल वैसे ही बनेगा ये। तो इसलिए आप चीनी को बिल्कुल घुला कर नहीं डालिए, घुलना नहीं चाहिए दूध के अंदर, इसलिए गर्म दूध का यूज़ बिल्कुल भी ना करें।
हाथों से ऐसे मसल के इसको इतना मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे हम कोकोनट, डेसिकेटेड कोकोनट है ये। ये डालने से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा इसमें। कोकोनट कुकीज़ जैसे खाते हैं ना तो बिल्कुल वैसा इसमें फ्लेवर आता है। तो इसी टाइम पर आप कोकोनट डालिए, डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। बस ऐसा ही हमको बनाना है इसका डो। अब इसको हाथों से ऐसे मसल के एक जगह कर देंगे। अब इसमें से एक बड़ा सा बॉल लेंगे, इसको ऐसे चिकना करेंगे। ये बहुत चिकना नहीं होता है क्योंकि बिल्कुल भी ये सॉफ्ट नहीं है, थोड़ा सा हार्ड है और हमें हार्ड ही चाहिए। अब इसको हम बेल लेंगे। बेलने पर किनारों से ये फटेगा तो आप हाथों से ऐसे चिपका कर फिर बेल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये बिल्कुल ऐसे ही बनता है। तो अगर फट रहा है तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल इसी तरह से दबाते हुए, बहुत पतला नहीं बेलना है, जैसे biscuit का थिकनेस होता है बिल्कुल वैसा ही चाहिए हमें। अब आप कुकी कटर लें या फिर कोई भी ग्लास लें, कुछ भी लें जिसका राउंड शेप हो, या फिर किसी बॉटल का ढक्कन ले लें, उससे इसको हम काट लेंगे बेलने के बाद। मैंने तो कप से काट के दिखा दिया है आपको। अगर आपके पास कुकी कटर है तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप किसी भी चीज़ से ऐसे काट सकते हैं। बस राउंड शेप देना है ताकि biscuit जैसा लगे ये बिल्कुल, और टेस्ट भी इसका biscuit जैसा आएगा। बिल्कुल इस तरह से अब साइड वाला निकाल लेंगे। ये बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और कुछ भी ऐसा सामान नहीं है कि आपके पास नहीं होगा। बस कोकोनट ही है जिसको लाना है, अगर नहीं है तो उसके बिना भी ये बन सकता है, बट वो डालेंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। अब ऑयल को मीडियम हीट ऑयल में ही इसको फ्राई करना है। ऑयल को मैंने पहले से ही गर्म करने के लिए रखा हुआ था। एक एक करके इसको डालेंगे और जब तक एक तरफ से अच्छी तरह से ये सिक न जाए तब तक आप बिल्कुल भी इसे टच ना करें, नहीं तो ये टूट सकता है। देखने में ही कितना प्यारा लग रहा है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। तो आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आराम से बना के स्टोर कीजिए। फिर शाम में चाय के साथ भी इसे खा सकते हैं, फिर ऐसे भी खा सकते हैं जब भी छोटी मोटी भूख हो तो।
इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है ताकि ये खस्ता बने और अंदर तक अच्छी तरह से कुक हो। हाई फ्लेम पर करेंगे तो ऊपर से बहुत ही जल्दी सा इसका कलर जो है डार्क हो जाएगा और अंदर से कुक नहीं हो पाएगा, कच्चा रह जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें। और ना ही बहुत पतला बनाना है और ना ही बहुत मोटा, बिल्कुल थिकनेस इसी तरह होना चाहिए। बस ये हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। इसी तरह बाकी का भी जितना है सब फ्राई कर लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे, क्योंकि गर्म में अभी हम निकालेंगे ना तो ये बहुत ही सॉफ्ट होगा, ये टूट सकता है। तो इसलिए इसको निकाल कर आप प्लेट में रखिए, उसको बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा होने दीजिए। उसके बाद इसको तोड़ के देखिए, बहुत ही ये क्रिस्पी बनेगा, खस्ता बनेगा, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। देखने में इसका शेप, कलर कितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में भी बहुत टेस्टी और बहुत ही हेल्दी। ये बच्चों को आप ज़रूर बना कर दीजिए, अगर मीठा पसंद है तो उन्हें ये बहुत पसंद आएगा। अब इसको अच्छी तरह से ठंडा कर लेते हैं। आवाज़ सुन सकते हैं कितना ये क्रिस्पी बना है और बहुत ही खस्ता। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब मैं तोड़ कर भी दिखाती हूँ कितना अच्छा बना है ये। देखिए, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.